तो चलिए शुरू करते हैं, तो सबसे पहला सवाल है कि Reliance Jio का जो फोन होगा, क्या वो Dual SIM सपोर्ट होगा या नहीं? तो जवाब ये है कि Reliance Jio का जो भी फोन आ रहाया है, वो Dual SIM सपोर्ट नहीं होगा, इसमें आप एक ही SIM चला सकते हैं, और ये डिवाइस सिर्फ वोल्टी सपोर्टिड होगी, यानि कि आप अगर ऑपरेटर की SIM इसके अंदर यूज़ करना चाते हैं, तो नहीं कर पाएंगे। अब अगला सवाल हमारे पास में है, क्या इसमें वर्टसप बगएरा यूज़ कर सकते हैं, तो जवाब है पिल्कुल नहीं, इस फोन का OS कुछ इस तरह से है, जो कि ये वर्टसप हाइक बगएरा सपोर्ट नहीं करता, तो आप इसमें वर्टसप के मज़े नहीं ले पाएं 153 रुपे बिल्कुल उसी की तरह हैं, जैसे कि आप 309 रुपे का रिचार्ज कराते थे जियो के लिए, जिसमें कि आपको 1 GB डेटा पर डे मिलता था, लेकिन आपको इसमें 153 रुपे में 500 MB डेटा पर डे मिलेगा, जिसमें कि आपको कॉल्स वगेरा बिल्कुल फ्री बस आपके लिए डेटा के लिए बाउंडेशन दे दी गई है, कि आप 500 MB से ज़्यादा यूज नहीं कर सकते पर डेगा, और चौता सवाल है कि क्या ये फोन टीवी से कनेक्ट हो सकता है, जिब बिल्कुल ये फोन टीवी से कनेक्ट हो जाएगा, जैसे कि हम सभी जानते ही ह तो आप इसे अपने टीवी से कनेक्ट कर सकते हैं, यानि कि आपको स्पेशल अलग से रिचार्ज नहीं कराना होगा, जो कि आप नॉर्मल टीवी देखने के लिए रिचार्ज कराते हो, जैसे टाटा, इसकाई वगेरा जो भी है, लेकिन खबर ये है कि इस फोन को कनेक्ट क नहीं देख पाएंगे, अब अगला सवाल जो है फोन की कीमत को लेकर, फोन कितने का है, जैसा कि अब हम सभी जान चुके हैं कि फोन की कीमत कुछ भी नहीं है, फोन फ्री में है, लेकिन आपको इस फोन को लेने के लिए 15 सुर पर डिपोजिट करने होंगे, जो कि as a security चार् इंदर आपका फोन सही सलामत रहेगा, हो सकता है चोरी हो जाए या हो सकता है डेमिज हो जाए, और हो सकता है कंपनी की कोई policy हो, जैसे कि फोन में अगर कोई physical damage पाया गया, तो आपको refund नहीं मिलेगा, तो कुल मिलाकर सामने ये आता है कि फोन की केमत लगबक 1500 रुपे ही है और तीन साल बाद मुझे नहीं लगता कि कोई फोन को वापस कराएगा, और ये सब सुनने के बाद अगर आप अभी भी confused हैं कि ये फोन लें या ना लें, तो भई मेरी राय तो यह है कि अगर आपके पास में कोई secondary device है, जिसमें की calls वगरा सब कुछ free है, और आजकल वैसे वाइफाई तो सभी के आसपास है ही, तो मेरे हिसाब से फोन लेना बेकार है, और बाकी आपकी मर्जी, अगर आप कुछ नया experience लेना चाते हैं, तो फोन को खरी सकते हैं, जो की 24 अगत से मिलना शुरू हो जाएगा माई जियो एप या जियो वैबसाइट पर, और साथी जि और जिसके delivery होने लगेगी एक September से, तो दोस्तों मैं आपकी राय जानना चाता हूँ, क्या आप ये फोन अब भी लेना चाते हैं, अगर लेना चाते हैं तो मुझे प्लीज कॉमेंट में लिखें, और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और शेर करना ना आप पहरी वार देख रहे हैं, तो हमारे चनल को सब्स्राइब चरूर करें, मैं हर तरह की टैक में लेकिट जान करीं आपकी लिए लाका रहता हूँ, तो मिलते हैं अगले अपडेट में तब तक के लिए बाबाए